reboot and select proper boot device, तो इस error को solve करने के लिए हमें पहले क्या करना होगा, अपना PC start कीजिए या फिर restart कीजिए, और उसके boot menu में जाएगे, जो के F2, F10 और Dell प्रेस करने से आएगा, तो हमें restart करने के बाद Dell प्रेस करना है, जैसे हम Dell प्रेस करेंगे तो हमारा boot menu, boot menu का जो BIOS menu है, वो open हो जाएगा, उसके बाद में हमें जाना है, एडवांस, बायस, फ्यूचर में, उसके बाद आप चाहिए, boot priority में, यहाँ पे तीन boot devices से, first, second and third, तो यहाँ पे जो first boot device से, उससे हमें DVD, CD और DVD राव करना है, second boot device जो है, तो वहाँ पे सेटा करना है, जो के आपके हड़ी से, और third boot device जो है, उससे floppy करना है, ठीक है, याद रखना है, यह जो boot device है, third, sorry, first, second and third, जो मैंने बताया है, वह ही रखना है, CD, first, CD device, CD और DVD, second, sata and third floppy, तो F10 करते होए हम इसे save करते हैं, F10, save, ok, enter, जो बंदी करते हैं, झाल झाल